Monsoon 2024 की वापसी से पहले बंगाल की खाड़ी पर बनता सिस्टम इस बात को बयां कर रहा है कि अभी जब ये सिस्टम आगे बढ़ेगा तो monsoon की वापसी में विलंब ज़रूर होगा और देश के कई राज्यों में फिर से भारी बारिश होने की संभावना, आशंकाएँ हमें नजर आ रही है। एक बार फिर से आप सभी का इस चैनल पर इस बुलेटिन में बहुत बहुत स्वागत है। फिर से आप मेरे साथ जुड़े हैं और बात करेंगे सिस्टमों के अपडेट की, बारिश की संभावनाओं की। दोस्तों, सिस्टमों का जो प्रदर्शन और प्रभाव है इस समय देश के कई राज्यों पर फिलहाल नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन हाँ, आगामी समय में जब ये सिस्टम जो बंगाल की खाड़ी पर इस समय बना हुआ है और लगातार Deep Depression की स्थिति में है, वो सिस्टम आगे बढ़ता हुआ आप मॉडल में देख सकते हैं कि किस तरह से आगे बढ़ेगा और उम्मीद है कि सिस्टम उत्तर पश्चिम भारत को भी प्रभावित करेगा। दोस्तों, मैं वीडियो को ज़्यादा बड़ा नहीं करूंगा, ज़्यादा लंबा नहीं करूंगा, शॉर्टली आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि फ़िलहाल वर्तमान में आज 15 सितंबर को इस सिस्टम के चलते आप देख सकते हैं बांग्लादेश के कई भागों में बहुत भारी बारिश हो रही है। इसके अलावा इसके प्रभाव के चलते भारत के भी कई राज्यों में बहुत भारी बारिश होने की संभावना है। 15 सितंबर को उम्मीद और संभावना है कि ओडिशा, पश्चिम बंगाल और पूर्वोत्तर भारत के राज्यों पर इसका प्रभाव नजर आएगा। इसके अलावा खासतौर पर उड़ीसा के और पश्चिम बंगाल के पश्चिम बंगाल के कोलकाता में बहुत भारी बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा भुवनेश्वर से लेकर जो आसपास के इलाके हैं वहाँ पर भी बहुत भारी बारिश और तूफानी हवाएं चलने की आशंका में नजर आ रही है, क्योंकि ये सिस्टम डिप्रेशन की इंटेंसिटी में है और उम्मीद है कि लगभग 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तो हवाएं चल ही सकती है। इसके अलावा इस सिस्टम के आगे बढ़ने को लेकर जो उम्मीदें हैं वो हमें लगभग हम देखें तो आप देख सकते हैं स्क्रीन के सामने मॉडल लगातार दिखा रहे हैं ई सी एम डब्ल्यू मॉडल की लगातार सिस्टम बिहार को प्रभावित करेगा, झारखंड को प्रभावित करेगा और आसपास के इलाकों में काफ़ी भारी बारिश देता हुआ नजर आएगा। दिखा रहे हैं जी एफ एस मॉडल का कहना है कि सिस्टम मध्य भारत की ओर जाएगा, लेकिन ई सी एम डब्ल्यू मॉडल का कहना है कि सिस्टम लगातार उत्तर पश्चिम दिशा में आगे बढ़ेगा और उत्तर प्रदेश, दिल्ली और पंजाब, हरियाणा साथ ही साथ राजस्थान के कुछ भागों को भी प्रभावित करता हुआ नजर आ सकता है। ई सी एम डब्ल्यू मॉडल कुछ और दिखा रहे हैं, जी एफ एस मॉडल कुछ और दिखा रहे हैं, ऐसे में स्पष्ट कुछ भी नहीं है। सिस्टम का ट्रैक अभी पूरी तरह से निर्धारित नहीं है, जिससे ही इसको लेकर निर्धारितता आती है मैं तुरंत अपडेट आप तक पहुंचाऊंगा। इसके अलावा अब बात करते हैं अगले सिस्टम की कि अगला सिस्टम कब तक बन सकता है। उससे पहले आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना प्रभावी होकर चक्रवाती तूफान का रूप ले सकता है, क्योंकि अब सिस्टमों का प्रभाव जो है चक्रवात के रूप में देखने को मिलेगा। सितंबर का महीना चल रहा है और अब धीरे धीरे चक्रवातों के निर्माण में प्रगति और वृद्धि होने की संभावना में नजर आ रही है। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत के पूर्वी देशों में काफ़ी ज़्यादा प्रभावी सिस्टम विकसित होते हैं। थाईलैंड, वियतनाम को पार करते हुए सिस्टम बंगाल की खाड़ी में आते हैं। तो इन्हीं सिस्टमों को लेकर हमें जो उम्मीदें रहती है कि ये सिस्टम आगे बढ़कर चक्रवात का रूप लेंगे। तो इस समय अब कौन सा सिस्टम इस दिशा से आगे बढ़ने वाला है, क्योंकि सितंबर के महीने में लगातार इस तरह से सिस्टम आते हैं और बंगाल की खाड़ी पर आकर या अंडमान सागर पर आकर वो सिस्टम प्रभावी होकर एक भीषण चक्रवाती तूफान के दूर में देखने को मिलते हैं। ये म्यांमार के दक्षिणी भागों पर सिस्टम विकसित हो सकता है और सिस्टम आगे बढ़ता हुआ बंगाल की खाड़ी पर आप देखिए लगातार हमें नजर आ रहा है कि सिस्टम म्यांमार के उत्तरी भागों को कवर करता हुआ बंगाल की खाड़ी के उत्तरी भागों में दाखिल हो सकता है और हो सकता है कि ये सिस्टम प्रभावी होकर एक ताकतवर सिस्टम का रूप भी ले और चक्रवात भी बन सकता है। हालांकि इसको लेकर अभी कोई ज़्यादा संभावना नहीं है।
आगे देखना होगा कि मॉडल किस तरह से क्या कुछ दिखाते हैं, बारिश को लेकर संभावनाएं, इसके अलावा सिस्टम को लेकर भी संभावनाएं। फिलहाल इस अपडेट के इस बुलेटिन में इतना ही। लगातार आप चैनल पर बने रहें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस सिस्टम पर भी मेरी नज़र बनी हुई है और इस सिस्टम के ट्रैक पर भी मेरी नज़र बनी हुई है, यानी कि दोनों ही सिस्टमों का मैं अपडेट आपको जल्द ही फिर से देने की कोशिश करूँगा। फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।